दिल पर धक्का तभी लगता है जब धोखा देने वाले पर विश्वास पक्का हो। शरीर सुंदर हो या ना हो, पर शब्दों को जरूर सुंदर होना चाहिए, क्योंकि लोग चेहरे भूल जाते हैं पर शब्दों को नहीं भूलते। डी पी चाहे कितनी भी अच्छी लगा लो, पर आपके शब्दों का चयन बता देता है कि आपकी क्लास क्या है। जिंदगी हर समय आपसे बात करती है, बस इसे सुनने की ज़रूरत है। रिश्ता अक्सर वही लाजवाब होता है जो जमाने की मजबूरियों से नहीं, दिल के जज्बातों से जन्मा हो। रिश्ते कांच की तरह होते हैं, टूट जाए तो चुभते हैं। इन्हें संभाल कर हथेली पर रखना, क्योंकि इन्हें तोड़ने में एक पल और बनाने में बरसों लगते हैं। जल्दी जागना हमेशा फायदेमंद होता है, फिर चाहे वह नींद से हो, अहम से हो, अहम से हो या फिर वहम से। जिस दिन ज़रूरत और इच्छा में फ़र्क समझ आए तो समझ जाना बड़े मैच्योर हो गए हो। पानी में गिरने से जान नहीं जाती, जान तब जाती है जब तैरना नहीं आता। जहाँ उम्मीद नहीं होती वहाँ तकलीफ की गुंजाइश भी नहीं होती। जीवन के बारे में चिंता मत कीजिए, इससे आप बचकर निकलने वाले नहीं हैं। जिंदगी बदलने के लिए लड़ना पड़ता है। जीवन में आपसे कौन मिलेगा यह समय तय करेगा। जीवन में आप किससे मिलेंगे यह आपका दिल तय करेगा, परंतु जीवन में आप किस किस के दिल में बने रहेंगे यह आपका व्यवहार तय करेगा। जीवन ऐसा हो जो संबंधों की कदर करे और संबंध ऐसे हो जो याद करने को मजबूर कर दे। दुनिया के मेले में पता नहीं कितने दिन रहना है, जीत लो सबके दिलों को, बस यही जीवन का गहना है। काश चाहने वाले हमेशा चाहने वाले ही रहते, पर लोग अक्सर बदल जाते हैं मोहब्बत हो जाने के बाद। निकलते आंसुओं को देखकर सोचते हैं यह आंखें आखिर और कितना वक्त लगेगा सारे ख्वाबों को बहने में। किसी को कितना भी अपना क्यों ना मान लो, एक दिन लोग बुरा साबित कर ही देते हैं। सच्ची मोहब्बत का एक ही उसूल है, किसी को टूट कर चाहने वाले हमेशा खुद ही टूट जाते हैं। क्या बात है, बड़े चुपचाप से बैठे हो, कोई बात दिल में लगी है या दिल कहीं लगा बैठे हो। जिसके नसीब में हो जमाने की ठोकरें, उस बदनसीब से सहारे की बात मत कर। किस्मत और दिल की आपस में कभी नहीं बनती, क्योंकि जो दिल में होता है वह कभी किस्मत में नहीं होता। एक दिन शिकायत तुम्हें वक्त और जमाने से नहीं खुद से होगी कि जिंदगी सामने थी और तुम दुनिया में उलझे रहे। थोड़ा इश्क खुद से भी कर लो, अधूरी चाहत में सबसे ज़्यादा तकलीफ खुद को ही दी है मैंने। कभी गौर तो कर इंसान तू अपनी गलतियों पर, तेरे अपने फैसले पर तेरी अपनी नज़र झुक जाएगी। मरम्मत चल रही है आजकल जिंदगी की, उठेंगे जल्दी बड़ा तूफान लेकर। गली का कुत्ता और वह मर्द एक जैसे हैं जिसके डर से कोई लड़की अपना रास्ता बदलने पर मजबूर हो जाए। छोटे थे तब जल्दी बड़ा होना चाहते थे, पर आज समझ आया कि अधूरे सपने और टूटे दिल से ज़्यादा अधूरा होमवर्क और टूटे खिलौने काफ़ी अच्छे थे। बेहतरीन नज़र वही है जो अपनी कमियां देख सके। दुनिया में मुफ्त कुछ भी नहीं होता, जो कुछ भी मुफ्त दिखता है उसकी कीमत जरा देर से खुलती है। कुछ बातों के मतलब और कुछ मतलब की बातें ना ही समझ आए तो बेहतर है। अक्लमंद इंसान वह है जो दूसरों के गुणों और विशेषताओं को देखता है, उनसे सीखता है, ना कि उनसे ईर्ष्या करता है। माना कि वक्त सता रहा है, मगर कैसे जीना है यह भी तो बता रहा है। जीवन की कहानियाँ भी नदियों की तरह होती है, कोई नहीं जानता कि किसकी कहानी किससे जा मिलेगी और फिर कहाँ तक पहुँचेगी। इश्क चख लिया था इत्तेफाक से जवान पर, आज भी दर्द के छाले हैं। इस दौर के इंसानों की यही दौड़ है, तेरी दीवार से ऊंची मेरी दीवार। बने तकलीफ अकेलेपन से नहीं, अंदर के शोर से है। बड़ी अजीब सी है जिंदगी की कहानी, जिसके साथ होते हैं उसे चाह नहीं पाते और जिसे चाहते हैं उसे पा नहीं सकते। जायका अलग है मेरे लफ्ज़ों का, कोई समझ नहीं पाता, कोई भुला नहीं पाता। अकेले हो जाने का डर उस भीड़ में शामिल कर देता है जिस भीड़ में कभी कोई अपना नहीं होता। त्याग की सब ख्वाहिशें निष्काम बनने के लिए भगवान श्री राम ने बहुत कुछ खोया। श्री राम बनने के लिए सफलता की राह पर तुम्हें सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी मंजिल दिखनी चाहिए। अगर मंजिल के अलावा कुछ और भी दिखता है तो समझ लेना सफलता अब भी कोसों दूर है। कौन क्या करता है, क्या बोलता है, अगर इसे जानने बैठोगे तो जिंदगी गुजर जाए, दूसरी पीढ़ी आ जाएगी, लेकिन इसका जवाब तुम्हें कभी नहीं मिलेगा, क्योंकि लोगों के शब्द वक्त वक्त पर बदलते रहते हैं। आज कुछ बने नहीं हो तो तुम उन्हें अच्छे नहीं लगोगे, अगर कल कामयाब बन गए तो उन्हीं लोगों के लिए फिर तुमसे अच्छा दूसरा कोई नहीं होगा। जिंदगी की शुरुआत अकेले ही की थी। उस वक्त जब पैदा हुए थे तब रोया भी खुद ही था। क्या उस वक्त यह ध्यान था कि लोग क्या कहेंगे? बेशक ध्यान नहीं था, क्योंकि अगर ऐसा होता तो शायद तुम कभी जन्म ही नहीं ले पाते। इसी तरह जब एक इंसान मरेगा तो क्या उस वक्त वह यह सोचेगा कि दूसरे उसके बारे में क्या सोचेंगे? नहीं, उस वक्त वह बस खुद पर ध्यान देगा। उसे उस वक्त किसी से कोई मतलब नहीं होगा। तो जब जीने मरने में हम दूसरों का ध्यान नहीं देते तो इस जिंदगी में जब बड़ा बनने का सपना देखते हैं तब क्यों दूसरों के बारे में सोच सोच कर अपने पैर पीछे खींच लेते हैं। जीवन में तरक्की भी होगी, तसल्ली भी होगी। एक बार खुद पर ध्यान देकर तो देखो, सफल जिंदगी भी होगी। चार लोग क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे, सिर्फ इन्हीं चार लोगों के डर ने बहुत से काबिल लोगों को हमेशा महफूज रखा है। गुजर जाएगा यह दौर भी, जरा सब्र तो रख। जब खुशियां ही नहीं रुकी तो गम की क्या औकात है। मालूम नहीं था कि ऐसा भी एक वक्त आएगा, इन बेवक्त मौसमों की तरह मेरा प्यार भी पल भर में बदल जाएगा। हम खराब लोगों में एक खूबी होती है, मुसीबत में काम आते हैं। जिंदगी में अगर कभी बुरा दिन आए तो इतना हौसला जरूर रखना कि दिन बुरा है, जिंदगी नहीं। अगर जिंदगी में बुरा वक्त ना आए तो हम अपनों में पराए और परायों में अपने कभी नहीं ढूंढ पाएंगे। समय कभी नहीं रुकता। आज यदि बुरा चल रहा है तो कल अवश्य अच्छा आएगा। आप केवल निस्वार्थ भाव से कर्म कीजिए, वही आपके हाथ में है। जो समय का मोल समझता है, समय उन्हें अनमोल बना देता है। दो तरह के लोग होते हैं, एक जो साथ रहने के लिए वजह ढूंढते हैं और दूसरा जो रिश्ता तोड़ने के लिए बहाना ढूंढते हैं। लोगों के मुंह तो बंद नहीं होंगे, मगर आप तो अपने कान बंद कर सकते हो। असली मर्द हालातों से लड़ते हैं और कमजोर मर्द घर की औरतों से। बड़ा सा महल हो या छोटी सी झोपड़ी, जहाँ शांति और सुकून मिले उसी को घर कहते हैं। अहंकार भी जरूरी है। जब बात अधिकार, चरित्र और सम्मान की हो तो अकेले खड़े होने का साहस रखो। दुनिया ज्ञान देती है, साथ नहीं। खुशी तकदीर खुशी तकदीर में होनी चाहिए। तस्वीरों में तो हर कोई खुश नजर आता है। सर और किरदार हमेशा ऊंचा रखो। अच्छे बुरे दिन तो आते जाते रहेंगे। तबीयत पूछने वाला इंसान ढूंढो, वसीयत और हैसियत पूछने वाले तो बहुत से मिल जाएंगे। आपकी कदर वह करता है जो आपको प्रेम करता है, वरना दिखावे के लिए तो पूरी दुनिया साथ है। कभी कभी खुशखबरी अपने तक ही रखनी चाहिए, क्योंकि हर कोई उस खुशखबरी से खुश नहीं होता। इंसान भी एक समुद्र है, किसी को क्या मालूम कि कितने हादसे और कितनी यादें उसमें समाई हुई होती है। तीन चीज़ ही काफ़ी है जिंदगी का सुख छीनने के लिए: झूठा प्यार, मतलबी यार और पंचायती रिश्तेदार। अब चुप रहना ही सही लगता है, क्योंकि समझने वाला कोई नहीं है और जो समझने वाले हैं वह बातों का अलग मतलब निकाल लेते हैं। मुर्दे को कंधा देने से ज़्यादा पुण्य जिंदा को कंधा देने में है। खूबसूरत कुछ भी नहीं इस दुनिया में, मोहब्बत सबको खूबसूरत बनाती है। मोहब्बत सबको खूबसूरत बनाती है। दुनिया का सबसे खूबसूरत म्यूज़िक आपकी अपनी हार्ट बीट है, क्योंकि इसे खुद भगवान ने कंपोज किया होता है। इसलिए हमेशा दिल की सुने। गम एक अनुभव है जो हर किसी के पास है। खुशी एक एहसास है जिसकी किसी को तलाश है। वह गलती सबसे बड़ी होती है जिसमें गलत होने का एहसास ना हो। बातें छोटी और काम बड़े करने चाहिए, क्योंकि दुनिया सुनती नहीं मगर देख सब लेती है। इंसान को अपनी लाइफ में परछाई और दर्पण जैसे मित्र बनाने चाहिए, क्योंकि परछाई कभी साथ नहीं छोड़ती और दर्पण कभी झूठ नहीं बोलता। जिम्मेदारियां काबिलियत देखकर नहीं मिलती, बल्कि जिम्मेदारियां काबिल बनाती है। जब आप खुद को टूटा हुआ महसूस करें तो समझ लीजिए कि ईश्वर आपका इस्तेमाल किसी बड़ी उपयोगिता के लिए करना चाहते हैं। इसलिए सदैव प्रसन्न रहे और हंसते रहे। जीवन में खुश रहना है तो पहले उन्हें भूलना होगा जो आपको भूल गए। बुजुर्ग परिवार में नमक की तरह होते हैं। जैसे नमक से भोजन का स्वाद बढ़ता है, वैसे ही बुजुर्गों से परिवार में संस्कार बढ़ते हैं। भोजन में नमक का और घर में बुजुर्गों का होना बहुत ज़रूरी है। जिंदगी ऐसे जियो कि आपका मजाक बनाने वाले खुद मजाक बन जाएं। धोखा कभी नहीं मरता, आज आप दोगे कल आपको मिलेगा। कुछ दर्द जिंदगी में ऐसे मिले जिन्होंने जान भी ले ली और जिंदा भी छोड़ दिया। अच्छे लोगों में एक खास बात होती है, वह बुरे वक्त में भी अच्छे होते हैं। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत शुक्रिया।